नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों, इस वीडियो के अंदर अब भी हम लोगों के भारत की नदियाँ और बांध इससे रिलेटेड टॉप फोर्टी क्वेश्चन देखने वाले हैं और ये सारे ही क्वेश्चन जो है रेलवे के एग्जाम में सबसे ज़्यादा बार पूछे गए हैं, ठीक है। और आने वाले दिनों में भी ये क्वेश्चन पूछे ही जाएंगे, तो आप इन एक एक क्वेश्चन को रट लीजिए। उससे पहले चैनल पर आया तो चैनल को सब्सक्राइब कर जो पास वाले घंटे का निशान है उसे भी ऑन कर दें, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर हमारा पहला क्वेश्चन है, दक्षिण भारत की नदियों में सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो देखिए इसे करेक्ट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, गोदावरी नदी जो है ये दक्षिण भारत की नदियों में सबसे लंबी नदी है, ठीक है। इसके अलावा गोदावरी नदी को जो है ये दक्षिण भारत की गंगा के नाम से भी जाना जाता है। और इस नदी की लंबाई कितनी है? तो इस नदी की लंबाई चौदह सौ पैंसठ किलोमीटर है, ठीक है। और गोदावरी नदी किस राज्य से होकर बहती है? तो गोदावरी नदी जो है ये महाराष्ट्र, तेलंगाना और आंध्र प्रदेश राज्य से होकर बहती है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू है, दमन गंगा किस नदी का प्राचीन नाम है? तो देखिए दमन गंगा जो है ये गोदावरी नदी का प्राचीन नाम है, ठीक है। इसके अलावा गोदावरी नदी को जो है ये वृद्ध गंगा यानी ओल्ड गंगा के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थ्री है, निम्नलिखित में से कौन सी नदी हिमाचल प्रदेश से होकर प्रवाहित नहीं होती है? तो देखिए इसे करेक्ट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, झेलम नदी जो है ये हिमाचल प्रदेश से होकर प्रवाहित नहीं होती है। और बाकी ये तीन और बाकी जो है सतलज, रावी, चिनाब, ब्यास और यमुना, यानी ये बाकी ये नदियाँ जो है हिमाचल प्रदेश से होकर जो है प्रवाहित होती है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर चार है, लैगून क्या है? तो देखिए लैगून जो है ये एक झील है, ठीक है। तो यहाँ पर बी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पाँच है, भारत में खारे पानी की सबसे बड़ी झील कौन सी है? तो देखिए भारत में जो खारे पानी की सबसे बड़ी झील है तो ये है चिल्का झील और ये उड़ीसा में स्थित है। इसके अलावा भारत में मीठे पानी की सबसे बड़ी झील कौन सी है? तो बुलर झील है और ये कश्मीर में स्थित है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, चिल्का झील किसके पालन के लिए प्रसिद्ध है? तो देखिए चिल्का झील जो है ये झींगा पालन के लिए प्रसिद्ध है, ठीक है। यहाँ पर डी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सात है, भारत में मीठे पानी की सबसे बड़ी झील कौन सी है? तो देखिए भारत में मीठे पानी की जो सबसे बड़ी झील है तो यह है बुलर झील, ठीक है। ये तो बता ही चुके हैं कि भारत में मीठे पानी की सबसे बड़ी झील बुलर झील है और ये कश्मीर में स्थित है। क्वेश्चन नंबर आठ है, पुष्कर झील कहाँ अवस्थित है? तो देखिए पुष्कर झील जो है ये राजस्थान में अवस्थित है, ठीक है। तो यहाँ पर ए करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन है, लोकटक झील किस प्रांत में स्थित है? तो देखिए लोकटक झील जो है ये मणिपुर में स्थित है, ठीक है। यहाँ पर बी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर दस है, विश्वरैया नहर है। तो देखिए विश्वरैया जो नहर है तो ये कावेरी नदी के बाईं ओर निकली एक नहर है, ठीक है। विश्वरैया जो नहर है ये कावेरी नदी के बाईं ओर निकली एक नहर है, ठीक है। तो यहाँ पर ए करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, राजस्थान नहर का नया नाम क्या है? तो देखिए इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, इंदिरा गांधी नहर जो है ये राजस्थान नहर का नया नाम है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, जवाहर सागर, राणा प्रताप सागर तथा गांधी सागर जलाशय किस नदी पर निर्मित है? तो देखिए ये चंबल नदी पर निर्मित है, ठीक है। इसके अलावा चंबल चंबल नदी जो है ये भारत में यमुन चंबल नदी जो है ये मध्य भारत में यमुना नदी की सहायक नदी है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर तेरह है, निम्नलिखित में से कौन सा पावर स्टेशन चंबल घाटी परियोजना से संबंधित है? तो देखिए इसे करेक्ट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, गांधी सागर जो है ये चंबल घाटी परियोजना से संबंधित है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, निम्नलिखित में से कौन सी जल विद्युत परियोजना कृष्णा या उसकी सहायक नदियों पर नहीं है? तो देखिए इसे करेक्ट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, निजाम सागर जो है ये कृष्णा या फिर उसकी सहायक नदियों पर नहीं है, और बाकी ये तीनों जो है नागार्जुन सागर, तुंगभद्रा और मालप्रभा, यानी ये तीनों जो है ये कृष्णा नदी पर जो है बनाई गई परियोजना है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, कोयना परियोजना किस राज्य से संबंधित है? तो देखिए इसे करेक्ट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, महाराष्ट्र से, ठीक है। कोयना परियोजना जो है ये महाराष्ट्र राज्य से संबंधित है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, वरुणा परियोजना संबंधित है। तो देखिए वरुणा जो परियोजना है तो ये कोलाइड कलाइड सीडिंग से संबंधित है, ठीक है। वरुणा परियोजना किससे संबंधित है? तो कलाइड सीडिंग से संबंधित है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवेंटीन है, नेवली ताप विद्युत स्टेशन किस राज्य में स्थित है? तो देखिए नेवली ताप विद्युत स्टेशन जो है ये तमिलनाडु राज्य में स्थित है, ठीक है। यहाँ पर सी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एटीन है, महात्मा गांधी जल विद्युत उत्पादन प्लांट कहाँ स्थित है? तो देखिए ये स्थित है जोग प्रपात पर, ठीक है। महात्मा गांधी जल विद्युत उत्पादन प्लांट कहाँ स्थित है? तो ये जोग प्रपात पर स्थित है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, भाखड़ा नांगल बहुउद्देशीय परियोजना किस नदी पर बनी है? तो देखिए भाखड़ा नांगल जो बहुउद्देशीय परियोजना है तो ये सतलज नदी पर बनी है, ठीक है। यहाँ पर सी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, भारत में सबसे लंबा बांध कौन सा है? तो देखिए भारत में जो सबसे लंबा बांध है तो यह है हीराकुंड बांध, ठीक है। तो यहाँ पर सी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है, मेट्यूर बांध किस नदी पर बांधा गया है? तो देखिए मेट्यूर बांध जो है ये कावेरी नदी पर बांधा गया है, ठीक है, यहाँ पर बी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है, पोंग बांध किस नदी पर बना है? तो देखिए पोंग बांध जो है ये ब्यास नदी पर बना है, ठीक है, तो यहाँ पर सी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री है, रिहंद बांध किस राज्य में है? तो देखिए रिहंद जो बांध है तो ये उत्तर प्रदेश राज्य में है, ठीक है, यहाँ पर ए करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है, भारत में विश्व बैंक की सहायता से विष्णुगढ़ पीपली पीपल कोटी हाइड्रो पावर विद्युत परियोजना किस नदी पर बनाई जा रही है? तो देखिए ये बनाई गई है अलकनंदा नदी पर, ठीक है, तो यहाँ पर बी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव है, टिहरी डैम किस नदी पर स्थित है? तो देखिए टिहरी डैम जो है ये भागीरथी नदी पर स्थित है, ठीक है, यहाँ पर बी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स है, थीन बांध निम्नलिखित में से किस नदी पर स्थित है? तो देखिए थीन जो बांध है तो ये रावी नदी पर स्थित है, ठीक है, यहाँ पर सी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन है, सूची फर्स्ट और सूची सेकंड के साथ, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड के साथ सुमेलित करें। तो देखिए यहाँ पर जो पहला दिया गया है हीराकुंड बांध है, ये किस नदी पर है? तो ये महानदी पर है, ठीक है। थीन बांध, थीन बांध जो है ये रावी नदी पर है। सलाल परियोजना, सलाल परियोजना जो है चिनाब नदी पर है और पोंग बांध जो है ये ब्यास नदी पर है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट है, निम्नलिखित में से कौन सी नदी रिफ्ट घाटी से होकर बहती है? तो देखिए इसे करेक्ट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, नर्मदा नदी जो है ये रिफ्ट घाटी से होकर बहती है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर उनतीस है, सलाल परियोजना किस नदी पर है? तो देखिए सलाल परियोजना जो है ये चिनाब नदी पर है, ठीक है, यहाँ पर ए करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तीस है, नागार्जुन परियोजना किस नदी पर बनाई गई है? तो देखिए नागार्जुन जो परियोजना है तो ये कृष्णा नदी पर बनाई गई है, ठीक है, यहाँ पर ए करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर इकतीस है, उरी पन बिजली परियोजना अवस्थित है। तो देखिए उरी पन बिजली जो परियोजना है तो ये जम्मू और कश्मीर में स्थित है, ठीक है, तो यहाँ पर ए करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बत्तीस है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित है? तो देखिए यहाँ पर जो दूसरा ऑप्शन दिया गया है ये सुमेलित है। भाखड़ा नांगल जो है ये सतलज नदी पर बनाई गई है, ठीक है, और बाकी ये तीनों ऑप्शन जो है सुमेलित नहीं है, ठीक है। हीराकुंड, हीराकुंड बांध जो है ये किस नदी पर है? तो ये महानदी पर है, ठीक है। नागार्जुन, नागार्जुन जो सागर परियोजना है तो ये कृष्णा नदी पर है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर तैंतीस है, सरदार सरोवर बांध किस नदी पर बना है? तो देखिए सरदार सरोवर जो बांध है तो ये नर्मदा नदी पर बना है, ठीक है, यहाँ पर ये करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौंतीस है, नर्मदा नदी पर कौन सा बांध नहीं है? तो देखिए इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, गांधी सागर जो है ये नर्मदा नदी पर नहीं है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर पैंतीस है, कर्नाटक में स्थित बहुपरियोजन नदी घाटी परियोजना का नाम बताएं। तो देखिए इसका जो नाम है ये है तुंगभद्रा, ठीक, तुंगभद्रा जो परियोजना है तो ये कर्नाटक में स्थित है, ठीक है, यहाँ पर सी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर छत्तीस है, राउरकेला इस्पात संयंत्र निम्नलिखित में से किस बांध से पानी लेता है? तो देखिए इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, हीराकुंड बांध से जो है पानी प्राप्त करता है, ठीक है। राउरकेला जो स्थित इस्पात संयंत्र है तो ये हीराकुंड बांध से जो है पानी प्राप्त करता है, ठीक है। इसके अलावा हीराकुंड जो है ये भारत का सबसे लंबा बांध है। क्वेश्चन नंबर सैंतीस है, जायकवाड़ी परियोजना किस नदी पर है? तो देखिए जायकवाड़ी परियोजना जो है ये गोदावरी नदी पर है, ठीक है, यहाँ पर बी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अड़तीस है, केरल में इडुक्की परियोजना किस नदी पर है? तो देखिए केरल में इडुक्की परियोजना जो है ये पेरियार नदी पर है, ठीक है, यहाँ पर सी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर उनतालीस है, पेरियार परियोजना किस राज्य में स्थित है? तो देखिए पेरियार परियोजना जो है ये केरल राज्य में स्थित है, ठीक है, यहाँ पर डी करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर हमारा अगला क्वेश्चन है, माता टीला बहुउद्देशीय परियोजना किस राज्य में है? ऑप्शन है आपके पास उत्तर प्रदेश, तमिलनाडु, बिहार या फिर पश्चिम बंगाल। तो दोस्तों आप इसका आंसर जो है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर आया तो चैनल को सब्सक्राइब और पास में जो घंटे का निशान है इसे भी ऑन कर दें, ठीक है। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching.